हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा टॉपिक है सिस्को WebEx. WebEx मीटिंग्स एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सर्विस है जिसके थ्रू हम ऑनलाइन मीटिंग्स और वेबिनार्स को शेड्यूल कर सकते हैं। पिछले एक दो सालों में सब कुछ ऑनलाइन होने के कारण काफ़ी सारी स्कूल की क्लासेस और ऑफिस की मीटिंग्स सिस्को WebEx के थ्रू ही ऑर्गेनाइज़ की गई थी। अगर आपको सिस्को WebEx पे मीटिंग ऑर्गेनाइज़ करनी है तो उसके दो ऑप्शंस होते हैं। या तो आप तुरंत ही मीटिंग स्टार्ट कर सकते हैं स्टार्ट अ मीटिंग का इस्तेमाल करके। ऊपर दिए गए लिंक को आप जिन्हें भी मीटिंग में बुलाना चाहते हैं उनके साथ शेयर कर सकते हैं। या फिर अगर आप चाहते हैं कि मीटिंग बाद में हो तो आप उसे बाद के लिए भी शेड्यूल कर सकते हैं शेड्यूल पर क्लिक करके। जब आप शेड्यूल पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसी विंडो दिखेगी। इसमें आपको डिटेल्स भरनी है, जैसे कि मीटिंग का टॉपिक, उसका डेट और टाइम, उसके attendees. Meeting password auto generated होता है, इसलिए हमें उसमें कुछ नहीं करना। इसके बाद अगर आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो आपकी मीटिंग शेड्यूल हो जाएगी। आइए अब जानते हैं WebEx के इंटरफेस के बारे में। WebEx का इंटरफेस आपके लैपटॉप या कंप्यूटर स्क्रीन्स पे कुछ इस तरीके से दिखता है। सबसे पहले इस म्यूट के बटन को इस्तेमाल करके आप खुद को म्यूट या अनम्यूट कर सकते हैं। यानी अगर आप मीटिंग के दौरान कुछ बोलना चाहते हैं तो खुद को अनम्यूट करेंगे, अपनी बात रखेंगे और जब आपकी बात ख़त्म हो जाए तो इस पर दोबारा क्लिक करके आप खुद को म्यूट कर सकते हैं। यहाँ स्टार्ट या स्टॉप वीडियो का ऑप्शन है, इससे आप अपनी वीडियो को स्टार्ट या स्टॉप कर सकते हैं। अगर आप अपनी स्क्रीन को शेयर करना चाहते हैं या स्क्रीन के किसी टैब को शेयर करना चाहते हैं तो इस शेयर के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप अपनी मीटिंग को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इस रिकॉर्ड बटन पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पार्टिसिपेंट्स की लिस्ट पे क्लिक करके आप मीटिंग में मौजूद लोगों के बारे में जान सकते हैं और अगर आप उनसे चैट करना चाहते हैं तो इस चैट के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास काफ़ी रिएक्शंस भी होते हैं जो हम मीटिंग के दौरान यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे थम्स अप वाले आइकन पे प्रेस करूँगी तो वो हमारे लेफ़्ट हैंड साइड पे विजिबल होगा। अंत में अगर आप मीटिंग से बाहर निकलना चाहते हैं तो इस रेड क्रॉस पर क्लिक कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक सिस्को WebEx. उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.